Hello everyone, welcome back to Jazzy's kitchen. बारिश का मौसम आते ही ना कुछ चटपटा खाने की क्रेविंग्स ना बढ़ जाती हैं। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक तड़कती भड़कती और चटपटी सी डिश, और जो बहुत जल्दी बनेगी फटाफट से। तो मैं आज आपके साथ बनाने वाली हूँ Veg Galouti Kebab. तो चलिए मेरे साथ चलिए मेरी किचन में, फटाफट से स्टार्ट करते हैं Veg Galouti Kebab बनाना। तो Veg Galouti Kebab बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं एक बोल उबले हुए राजमा, अच्छे से गले हुए राजमा हैं ये। तो बस ये राजमा हमने ले लिए हैं और इस राजमा को हमें डालना है एक मिक्सर ग्राइंडर में। हल्का सा नमक डाल के हमने इसको बॉईल किया था। तो मिक्सर ग्राइंडर में हम इसे डाल देंगे और इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे एक टेबलस्पून अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर लेंगे वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर। जी हाँ, काली मिर्च भी हमने यहाँ पर इसमें ऐड कर दी है। और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। हमको इसकी एक स्मूथ पेस्ट बनानी है। तो देखिए हमने इसको हल्का सा ग्राइंड कर लिया है। मैं एक चीज़ भूल गई थी इसमें डालना। तो अभी हम यहाँ पर डाल रहे हैं आलू, जो कि हमने बॉईल कर लिए हैं। दो बड़े आलू हमने बॉईल किए थे जिसको हमने डाइस कर लिया है। और अब इस आलू को हम अच्छे से इस बैटर में मिक्स कर देंगे और इसको हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए ये बहुत ही अच्छे से एक स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो गई है हमारी। तो चलिए हम इसे एक बोल में शिफ्ट कर लेते हैं। आलू की जगह पर ना अगर आपके पास स्वीट पोटैटो यानी शकरकंदी है या फिर जिमीकंद है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी इसमें जान डाल देता है। तो अगर आपके पास वो चीज़ें अवेलेबल है ना तो आप आलू को स्किप कर कर वो डाल सकते हैं। तो चलिए अब हमने इस बैटर में डाल दिए हैं। हमने दो प्याज लिए थे जिनको हमने अच्छे से ब्राउन कर लिया था। तो तले हुए प्याज हमने यहाँ पर इसमें डाले हैं। और इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। और इसके साथ ही साथ टेस्ट के हिसाब से हम इसमें नमक डालेंगे। ध्यान रखिएगा नमक डालते वक्त कि राजमा को उबालते वक्त भी हमने इसमें थोड़ा नमक ऐड किया था, तो नमक सोच समझ कर डालिएगा अपने टेस्ट के हिसाब से। तो इसके साथ ही साथ अब हम यहाँ पर डालेंगे इसको बाइंड करने के लिए कोई कॉर्नफ्लोर नहीं डालना, कोई मैदा नहीं डालना, कोई चीज़ नहीं डालनी, सिर्फ बेसन डालना है आपको यहाँ पर, भुने हुए चने का बेसन। तो बेसन हमने यहाँ पर लिया है दो से ढाई टेबल स्पून। तो अब हम इस बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए हम इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से, बिल्कुल भी इसमें कोई मोटी गांठें ना रहें बेसन की या किसी चीज़ की। तो यहाँ पर हम डालेंगे इसमें एक से डेढ़ टेबल स्पून ऑयल। आप कोई भी ऐसा ऑयल ले सकते हैं जिसकी कोई हार्श स्मेल ना हो, यानी मस्टर्ड ऑयल को छोड़कर आप या सेसमी ऑयल को छोड़कर आप कोई भी ऑयल, यानी मैं तो वेजिटेबल ऑयल ले रही हूँ यहाँ पर।
तो चलिए हम यहाँ पर डाल लेते हैं ऑयल और ऑयल डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल डालने से जो हमारे जो कबाब बनेंगे ना, ये बहुत ही जूसी बनेंगे, बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। ऑयल जो होता है वो मॉइस्चर को होल्ड करके रखता है। तो बस हमारा जो कबाब का बैटर है वो बिल्कुल अच्छे से बन के तैयार हो गया है और अब हमें इस बैटर से बनाने हैं कबाब। इसको हमें कबाब की शेप देनी है। आप देख रहे हैं ये बैटर काफ़ी स्टिकी है। तो जो हमारे Galouti Kebab होते हैं ना, उसका बैटर बहुत ही ड्राई नहीं होना चाहिए, थोड़ा स्टिकी होना चाहिए, क्योंकि ये कबाब ऐसा होता है जो बाहर से तो क्रिस्प हो जाता है बट अंदर से वो बिल्कुल मुंह में घुलने वाला कबाब होना चाहिए। जैसे ही आप उसको छुएँ वो टूट जाए, इतना सॉफ्ट होता है। तो बिल्कुल हमारा बैटर रेडी है और हमें अपने हाथों को कर लेना है ऑयल से ग्रीस और इसको बहुत ही ध्यान से इसको कबाब की शेप देनी है। तो कोई बहुत ज़्यादा ट्रिकी शेप हम इसमें नहीं दे सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी बैटर जो है काफ़ी स्टिकी है। तो हमें एक नॉर्मल सिंपल सी टिक्की की शेप देनी है इसको। तो बस हम इसी तरह से शेप देते जाएंगे। और अगर आपने इसको किसी शेप देके किसी प्लेट में रख लिया ना कि सारे हम एक साथ शेप दे लें, तो जब आप इसको प्लेट में रखेंगे ये सब स्टिक हो जाएंगे प्लेट में, ठीक से उठेंगे नहीं। तो हम एक एक कबाब को शेप देते जाएंगे और सीधे इसको तवे पे डालते जाएंगे। तो हमने यहाँ पर तवा रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें हम डालेंगे ऑयल। तो चलिए हम यहाँ पर डाल रहे हैं रिफाइंड ऑयल और ऑयल को होने देंगे हम गर्म। तो ऑयल को हमने चारों तरफ तवे पे स्प्रेड कर लिया है और ये गर्म भी हो गया है। तो हम इसमें डालते हैं हमारे कबाब जो हमने बना के रखे हैं। बहुत ज़्यादा ऑयल को गर्म नहीं करना है क्योंकि ज़्यादा ऑयल को गर्म करेंगे तो वो एकदम से एक तरफ से लाल हो जाएगा कबाब और अंदर से बिल्कुल भी अच्छे से पकेगा नहीं। तो चलिए हम इसी तरह से बाकी के कबाब भी रख देते हैं। बहुत ज़्यादा कबाब एक साथ तलने की ज़रूरत नहीं है। जब आप बहुत ज़्यादा कबाब एक साथ तलेंगे ना तो वो ख़राब हो सकते हैं, टूट सकते हैं। और ये जो होते हैं ये इतने सॉफ्ट होते हैं कि थोड़े बहुत तो बिखरते ही बिखरते हैं। इसकी पहचान ही ये है कि ये ज़रूर बिखरेंगे तवे पे। तो देखिए आप देख सकते हैं हल्का सा बिखराव आ रहा है नीचे। तो बिल्कुल टाइट से कबाब नहीं होते, ये हल्के से बिखरे होते हैं। इस Galouti Kebab की खासियत ये है कि ये बिखरे हुए भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो चलिए हम इसे पलट लेते हैं दूसरी तरफ, देखते हैं क्या पोजीशन है। हमें इसे अच्छे से देखिए बहुत अच्छा सा कलर आ गया है, क्रिस्पी हो गए हैं एक साइड से। हमें दूसरे साइड से भी इसको अच्छे से क्रिस्प कर लेना है और बहुत ही हल्के हाथों से हमें इसे पलटाना है। तो चलिए देखिए एक तरफ से हमारे कबाब बहुत अच्छे से पक गए हैं, दूसरी तरफ से भी हम इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो देखिए दूसरी साइड से भी हमारे कबाब बहुत अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं। तो हम फटाफट से इसे डिश आउट कर लेते हैं और उसके बाद हम करेंगे इसकी प्लेटिंग। तो चलिए फटाफट से हम निकाल लेते हैं इसको एक प्लेट पर और प्लेट पर निकालने के बाद हम इसकी प्लेटिंग करेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे हमारे मेहमानों को। तो चलिए हमारे Veg Galouti Kebab बिल्कुल रेडी हैं सर्व करने के लिए। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, डेफिनेटली आपको ना बहुत तारीफ़ें मिलेंगी इस रेसिपी को बनाकर। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मैं आपको मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.